हेलो व्यूवर्स, मैं कशिश और स्वागत है आपका next9Life में। बॉलीवुड की डीवा एक्ट्रेस deepika padukone आज इंडस्ट्री के टॉप एक्ट्रेसेस में से एक है। दीपिका ने केवल बॉलीवुड ही नहीं बल्कि हॉलीवुड में भी खूब नाम कमाया। गहराइया एक्ट्रेस मेंटल हेल्थ को लेकर कभी भी लोगों को जागरूक करने से पीछे नहीं हटती। एक्ट्रेस अक्सर अपने depression को लेकर मुखर होकर बोलती है। हाल में एक इवेंट के दौरान deepika padukone ने अपने depression को लेकर खुलकर बात की। साथ ही एक्ट्रेस ने यह भी बताया कि किस तरह से उनकी मॉम ने पहचाना था कि वह depression का शिकार है और उन्हें मदद की ज़रूरत भी है। अपने depression के बारे में बात करते हुए एक्ट्रेस deepika padukone ने बताया कि उनकी माँ ही थी जिन्होंने उनके लक्षणों को यानी सिम्टम्स को पहचाना जो depression का शिकार होते नजर आ रही थी। वही बता दी कि दीपिका ने कहा कि अचानक पता नहीं कैसे वह depression का शिकार हो गई, क्योंकि उस समय वह अपने करियर की काफ़ी ज़्यादा पीक पर थी, सब कुछ ठीक चल रहा था, इसलिए ऐसा कोई कारण नहीं था जिसके लिए उन्हें ऐसा महसूस होना चाहिए था। लेकिन साथ ही दीपिका ने बताया कि उन्हें ऐसा लगता था कि वह अंदर से पूरी तरीके से टूट चुकी है। एक इंटरव्यू में कहती है दीपिका कि वो ऐसे दिन थे जब मैं जागना नहीं चाहती थी, मैं बस सोना चाहती थी, क्योंकि सोना मेरे लिए छिपने का एक तरीका था। उस समय मैं खुद को मारना चाहती थी। दीपिका ने उस घटना को याद करते हुए बताया कि जब उनके पेरेंट्स एक्ट्रेस से मिलने आए थे तब वह जाने वाले थे, तो एक्ट्रेस किस तरह अपने माता-पिता के सामने टूट गई और फूट फूट के रोने लगी। एक्ट्रेस ने बताया कि मेरे पास माँ के पूछे गए सवालों का कोई खास जवाब नहीं था, जिसको लेकर मेरी माँ ने तुरंत पकड़ लिया तो कुछ गड़बड़ सी लगी। वहीं deepika padukone और रणबीर कपूर के अफेयर की खबरें काफ़ी सुर्खियों में थी। उस दौरान माना जा रहा था कि दीपिका और रणबीर जल्द ही एक दूसरे से शादी करेंगे। रणबीर संग अपने रिलेशनशिप को लेकर एक्ट्रेस काफ़ी सीरियस थी। हालांकि बावजूद इसके यह रिश्ता ज़्यादा दिन टिक नहीं पाया और दोनों का ब्रेकअप हो गया। अब मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार रणबीर कपूर से ब्रेकअप के बाद एक्ट्रेस deepika padukone depression का शिकार हो गई थी, लेकिन आज वो यहाँ पर depression को लेकर लोगों को बताती है कि आपको उन सारी चीज़ों से बाहर कैसे निकलना है। तो इस तरह का हौसले से आपको क्या लगता है दीपिका पादुकोण के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और बाकी ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए next9Life।